Hello everyone, Krisha creation में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे masaleda aloo baingan ki sabzi. ये बहुत ही टेस्टी और चटपटी होती है और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाते हैं aloo baingan ki sukhi sabzi. मैंने 400 ग्राम baingan लिए हैं। baingan आप छोटे, लंबे या बड़े कोई भी साइज़ के ले सकते हैं। मैंने baingan को अच्छे से धो लिया है। अब हम इन्हें काट लेते हैं। baingan को काटते वक्त चेक कर ले इसमें कोई कीड़ा वगैरह ना हो। मैं बैंगनों को लंबा लंबा काट रही हूँ, आप चाहे तो चकोर या गोल भी काट सकते हैं। मैंने सारे baingan को काट लिए हैं। अब इन्हें तुरंत पानी में डाल देंगे ताकि baingan काले ना पड़े। इसी तरह अब मैं आलू को भी लंबा लंबा काट लूँगी। आलू को ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला रखिए। अब इन कटे हुए आलू को भी पानी में डाल देंगे ताकि इसका भी स्टार्च निकल जाए और आलू काले ना पड़े। अब इन आलू और baingan को फ्राई कर लेंगे। मैंने कढ़ाई में 4 से 5 tbsp सरसों का तेल डाला है। सरसों के तेल में baingan बढ़िया बनते हैं। अब आलू को तेल में डाल देंगे। मैं आलू को शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। आलू को हल्का ब्राउन कलर आने तक ही फ्राई करेंगे। हमें आलूओं को इतना फ्राई करना है कि 60 से 70% तक कुक हो जाए। आलू पर हल्का कलर आ गया है। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी तरह बैंगनों को भी शैलो फ्राई कर लेंगे। बैंगनों को फ्राई करने में ज़्यादा समय नहीं लगता, baingan बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। baingan को भी हमें तब तक फ्राई करना है जब तक baingan 60 से लेकर 70% तक कुक नहीं हो जाते। baingan फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। हमारे आलू और baingan दोनों फ्राई हो गए हैं। अब हम इसका तड़का लगा लेते हैं। अब उसी तेल में आधा चम्मच जीरा डाल दूंगी और 2 सूखी लाल मिर्च तोड़कर डाल दूंगी। जब जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा तब इसमें 1 tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूंगी। आप चाहे तो अदरक और लहसुन को क्रश करके भी डाल सकते हैं और इसे थोड़ी देर पका लेंगे ताकि लहसुन और अदरक का कच्चापन दूर हो जाए। अदरक और लहसुन को पकते हुए थोड़ी देर हो गई है। अब इसमें 3 मीडियम साइज़ के लंबे कटे प्याज डाल देंगे। आप चाहे तो प्याज को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। हमें प्याज को ज़्यादा देर तक कुक नहीं करना, बस इतना पकाना है कि प्याज का कच्चापन दूर हो जाए। अब इसमें 3 से 4 बारीक कटी हरी मिर्च डाल दूंगी। ये मोटे वाली मिर्च है, ये कम तीखी होती है, सब्जी में इसका टेस्ट बढ़िया आता है। प्याज पर हल्का कलर आ गया है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, 1/4 टीस्पून हल्दी, हाफ टी स्पून सूखा धनिया, 1/4 टीस्पून गरम मसाला और थोड़ी सी Kasturi methi डाल देंगे। baingan ki sabzi में Kasturi methi का बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब इन मसालों को स्लो फ्लेम पर थोड़ी देर कुक कर लेंगे। मसाले जब भुनते हैं तो उसमें हल्की हल्की सी खुशबू आती है।
मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक काट कर डाल देंगे और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो टमाटर को ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। टमाटर को हमें तब तक पकाना है जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। टमाटर अच्छे से पक गए हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। अब इसमें फ्राई किए हुए आलू और बैंगन डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। आलू और बैंगन को हमने फ्राई किया था, इसलिए इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता। फ्राई करने से आलू और बैंगन थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं। अब आलू और बैंगन को ढककर चार से पाँच मिनट स्टीम में पकने देंगे। हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। स्टीम में ही आलू और बैंगन पक जाएँगे। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब आलू बैंगन को चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मसाले आलू बैंगन पर अच्छे से कोट हो गए हैं और आलू बैंगन पक भी गए हैं। अब इसमें थोड़े से लंबे कटे टमाटर डाल दूँगी। ये ऑप्शनल है, लेकिन सब्जी में इस तरह डालने से सब्जी दिखने में बढ़िया लगती है। और हाफ टी स्पून आमचूर डाल देंगे, जिससे बैंगन की सब्जी काफ़ी चटपटी बनती है। आमचूर की जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब सब्जी को एक मिनट ढककर पका लेंगे ताकि टमाटर थोड़े से गल जाएं। हमें टमाटर को ज़्यादा नहीं पकाना, हल्का क्रंची रखना है। एक मिनट हो चुका है, अब सब्जी को चेक कर लेते हैं। सब्जी पर बढ़िया रंग आ गया है और सब्जी बढ़िया दिख रही है। टमाटर भी थोड़े गल गए हैं, ये पूरी तरह नहीं गले, हमें इन्हें हल्का क्रंची ही रखना है। aloo baingan ki sabzi बनकर तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और हरी मिर्च को स्प्लिट करके डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। हमारी बढ़िया सी aloo baingan ki sabzi बनकर तैयार है। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। आलू बैंगन की ये मसालेदार सूखी सब्जी बहुत ही टेस्टी और चटपटी होती है। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। आप इस सब्जी को रोटी, परांठे या चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये आलू और बैंगन की सब्जी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.